आपका स्वागत है। नमस्कार श्रोतागण, आज मैं jadi buti sansar के अंतर्गत मैं बहुत ही एक महत्वपूर्ण औषधि को लेकर आया हूँ, जिसके विषय में आप कभी नहीं सोचे होंगे कि औषधि जो है ये इतना बड़ा काम कर सकता है। लेकिन मैं बताता हूँ, उसको आप ज़रूर सुने और इसको देखें, ताकि आप जो है इसको सुन करके देख करके इसको प्रयोग में लाएंगे और प्रयोग में ला करके आप बहुत ही अच्छा खासा लाभ ले सकते हैं अपने स्वास्थ्य के लिए। हाँ जी, यदि मेरे वीडियो को अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपा करके मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपके पास और भी नए नए वीडियो जो मेरे द्वारा होगा और आपके जीवन के लिए होगा, आपके स्वास्थ्य के लिए होगा, आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे और आप जो है उसको उपयोग में ला करके अपने स्वस्थ होकर के एक दूसरे तक आप इस सेवा को पहुंचाते रहेंगे। हाँ जी, मैं आज आपको हींग, हींग के विषय में मैं बातें करूंगा। हींग देखिए, मैं हींग का एक डब्बी लिया हूँ। हींग, हींग का डब्बी को क्या करना है कि हींग का डब्बी, जैसे मैं हींग का डब्बी अभी आपको पच्चीस ग्राम का हींग लिया हूँ, पच्चीस ग्राम का हींग का डब्बी लिया हूँ। हींग, हींग का डब्बी को आप देख रहे हैं, ये हींग का डब्बी है। तो क्या करना है हींग को और इसको प्रयोग कहाँ में लाना है, कृपा करके ध्यान से देखें और सुने। ये पच्चीस ग्राम हींग, पच्चीस ग्राम हींग जो है आप लीजिए और ला करके हींग को आप जो है हींग को आप तावे पर इसको भून लीजिए, तावे पर इसको भून लीजिए। अभी तो मेरे पास उतना समय नहीं है कि आपको मैं पूरी तरीक़े से डेमो करके दिखा सकूं, लेकिन हम विश्वास करते हैं कि आपको सिर्फ इशारा मैं दे देता हूं तो इसको आप समझ जाएंगे। इस हींग को आप ले करके तावे पर उसको भूंज ले। जब इस हींग को आप भूंज लेते हैं, ये जलना नहीं चाहिए, अच्छी तरीक़ा से आप भूंज लेते हैं तो उसको आप उस तावे से एक बर्तन में रख लीजिए। पच्चीस ग्राम हींग है तो पच्चीस ग्राम सेंधा नमक इसमें मिलाइए। अब देखिए, ये पच्चीस ग्राम हींग और पच्चीस ग्राम सेंधा नमक आपको कहाँ काम करेगा, ध्यान दीजिए। ज़रूर आपको ये हंड्रेड परसेंट, सौ परसेंट ये कारगर औषधि के विषय में मैं बातें कर रहा हूँ। ये हींग, और सेंधा नमक 25 ग्राम हींग है और 25 ग्राम जो है सेंधा नमक, यानी बराबर मात्रा में। देखिए आपके जीवन में क्या कर सकता है सेंधा नमक और हींग। जिस किसी व्यक्ति को लकवे का डर है या लकवा एक बार लग चुका है, तो जिसको एक बार लकवा लग चुका है और उसको जीवन में लकवे का डर है, तो इस हींग और सेंधा नमक के इस्तेमाल से ये सारा डर जो है ख़त्म हो जाएगा। हाँ जी, इसको इस्तेमाल कैसे करना है आप ध्यान से सुनिए। जिस किसी व्यक्ति को लकवे का डर है तो ये भुनी हुई हींग का एक चुटकी और ये जो है मिश्रण किया हुआ जो पाउडर है सेंधा नमक का, ये दोनों का एक चुटकी सुबह में प्रेस हो करके मुंह धो करके एक चुटकी अपना मुंह में डालकर ताज़ा पानी पी ले। इसको सिर्फ दो से तीन महीना, दो से तीन महीना लगातार प्रयोग करेंगे। आपको दो से तीन महीना लगातार प्रयोग के द्वारा जो फायदा होगा आप ही जानेंगे। मैं वो बता रहा हूँ कि दो से तीन महीना यदि कोई व्यक्ति इस हींग से बना पाउडर का इस्तेमाल करता है तो उसके जीवन में लकवे की शिकायत बिल्कुल नहीं होगा। यदि किसी व्यक्ति को एक बार लकवा लग गया हो तो उसको दोबारा लकवा नहीं लगेगा। आप इस नुस्खा को गंभीर रूप से लीजिए। हम जानते हैं कि आज के दौर में हर एक व्यक्ति को घुटना का दर्द, हाई बीपी का शिकायत, लो बीपी का शिकायत है और नस नाड़ियों का समस्या है बन रहती है, तो उसका कोई ठिकाना नहीं है कि कब उसके जीवन में लकवा का आक्रमण हो जाएगा, कब उसका ब्लड का सर्कुलेशन रुक जाएगा। तो आप इस नुस्खा को जरूर अपनाएं। इस नुस्खा को अपना करके आप इस भयानक, इस अपंग बनाने वाला बीमारी से आप बच सकते हैं। आप जानते हैं ना कि लकवा कितना ही खतरनाक बीमारी है। जिस व्यक्ति को लगता है, जिस व्यक्ति को पकड़ता है, वो व्यक्ति नाकाम हो जाता है, वो अपंग हो जाता है, बिल्कुल नाकाम हो जाता है। तो इस नाकामी हालत से बचने के लिए आपको जो मैं नुस्खा बता रहा हूँ, इस नुस्खा को ज़रूर अपनाएं। और मैं गारंटी देता हूँ, मैं वादा करता हूँ कि यदि मेरे ये जो नुस्खा है, इस नुस्खा को अपनाएंगे तो आप इस लकवे की बीमारी से जीवन भर के लिए बचाव कर सकते हैं अपने आप को। मेरे वीडियो को ज़रूर आप चुनाव करें। यदि चुनाव करते हैं तो आपको ज़रूर आपको अच्छा खासा फ़ायदा मिलेगा। आपको ये जो है अद्भुत चमत्कार करने वाली ये औषधि है। तो मैं आपको आज ही से चेतावनी दे रहा हूँ, यदि आप जो है चाहते हैं कि मैं लकवे की बीमारी से छुटकारा रहूं, लकवे की बीमारी मेरे जीवन में ना आए, तो आप अपने घर में जो है हींग और सेंधा नमक का चूर्ण बनाए। हींग को लाए, हींग को भूने, भून करके जितना हींग है उतना जो है सेंधा नमक मिलाकर पाउडर बना करके एक चुटकी सुबह रोज प्रतिदिन एक टाइम ही केवल सुबह खाली पेटे ताज़ा का पानी साथ इस्तेमाल करें और जीवन को पूरी तरह से स्वस्थ करें। हाँ जी, और भी जो वीडियो होगा और आगे जो भी बातें होगा मैं अगले वीडियो में आपको बताते रहूँगा। मेरे वीडियो को ज़रूर आप देखते रहें, सुनते रहें। आपको बहुत ही काम के चीज़ें मैं खोज खोज करके बताने का संकल्प लिया है।